Welcome to new video of Airsoft Gun India. आप ऊपर देख सकते हो things to know before buying a CO2 airguns या फिर Air gun. आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए जो एयर गन्स खरीदने से पहले। ये सारी कॉमन सेंस की बातें हैं, this are all common sense. आप हम लोग ये प्रिज्यूम करते हैं कि आपको ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए इसे खरीदने से पहले, बट आ, मैं फिर भी बताने वाला हूँ। तो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो आप सबको ऑलरेडी पता होंगी, बहुत सी चीज़ें आप लोगों के लिए नहीं होंगी, और बहुत सी चीज़ें हैं जो आप लोगों को पता होनी चाहिए या आ, आपको अब तक पता नहीं है। तो वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो लंबा होने वाला है, तो आप चाहें तो वीडियो को सेव कर सकते हैं, बाद में देख सकते हैं, बट मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो को कहीं से स्किप ना करें, वीडियो पूरा देखें। और हाँ, वीडियो को लाइक कर दें, लाइक करने से मोटिवेशन मिलता है, तो ऐसे वीडियोस जो है मैं बनाऊंगा। और नीचे आप कमेंट में ये मत लिखिएगा कि इसका प्राइस क्या है, प्राइस के लिए लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। आज के वीडियो में सिर्फ इंफॉर्मेशन होने वाली है, आपको मैं बताने वाला हूं। सबसे पहले जितने भी आप हमारे वेबसाइट पे या हमारे वीडियोस में Air gun देखते हो वो सिर्फ point one seven seven gun के एयरगन्स हैं, इसके लिए लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है। और किस रूल के तहत नहीं है? आर्म्स रूल 2016 में Air gun को दो हिस्सों में बांटा गया था, जिसके अंदर एक है पॉइंट वन सेवन सेवन से ऊपर वाली और 20 जूल से ऊपर वाली, और दूसरी है 20 जूल से नीचे वाली। अगर आप इस गन के ऊपर देखोगे 1.7 जूल है। जितनी भी हमारे पास एयर गन्स हैं, खास करके CO2 pistols, वो 2 से 3 जूल का होता है, बहुत ज़्यादा पावरफुल नहीं होता है। ये सिर्फ निशाना लगाने के लिए, स्पोर्ट्स पर्पस के लिए होता है। छर्रे साढ़े तीन सौ एफ पी एस तक जा सकते हैं, साढ़े तीन सौ एफ पी एस जो उसकी पावर है, साढ़े तीन सौ मीटर तक जा सकती है। बट इफेक्टिव रेंज जो उसका होता है, मतलब जहां तक अच्छे से निशाना लगता है, वो है 10 मीटर तक, 10-12 मीटर तक अच्छा जो इनका प्रेशर होता है, जाता उससे दूर भी है, बट इसी के लिए निशाना के लिए बनाया जाता है। तो ये आपको पता होना चाहिए Air gun है, और उसी रूल के तहत ये पॉइंट वन सेवन सेवन से नीचे है, इसके लिए लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है। हाँ, बट अगर आपको ये सारी गन्स खरीदनी होती है, आपको आपका आईडी प्रूफ देना पड़ता है। जब भी आप हमसे गन खरीदोगे या किसी भी लाइसेंस्ड Air gun डीलर से खरीदोगे तो आपसे आपका आईडी प्रूफ मांगेगा, एड्रेस प्रूफ मांगेगा, और आपका जो बिल होगा उस बिल में आपके गन नंबर मेंशन होगा और आपका आईडी प्रूफ मेंशन होगा। ठीक है, ये गवर्नमेंट का रूल है। अभी देखिए, देयर आर ग्रे मार्केट्स हर जगह होती हैं, जो लोग विदाउट जीएसटी विदाउट डीलर्स के बेचते हैं, वो सब के बारे में हम डिस्कस नहीं करने वाले हैं। ठीक है, वो तो देखिए हर बिजनेस में होता है। हम बात करने वाले जो लाइसेंस Air gun डीलर होती हैं, वो आपका आईडी प्रूफ और आपका एड्रेस प्रूफ मांगता है, और आपका क्या करता है, उसके सामने लिख करके जो है आपको बिल देता है, और आपका आईडी प्रूफ गवर्नमेंट को जमा कर दिया जाता है, आ, और उनके पास आपकी डॉक्यूमेंटेशन होती है कि आपको ये फलानी गन बेची गई है।
अब इसी पे आते हैं हम दूसरे पॉइंट पे कि क्या आप गन लेकर के किसी को बेच सकते हो या गिफ्ट कर सकते हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कई लोग क्या करते हैं, ये एयरगन्स खरीदते हैं, जब आप खरीदोगे तो आपकी आईडी प्रूफ जो है दी जाती है और आप किसी को गिफ्ट कर देते हो। ऐसा नहीं करना है। अगर आपको गिफ्ट देना है तो उनकी आईडी प्रूफ से ही खरीदना है, उनको बता करके आप खरीदिए। ये ऐसे गिफ्ट नहीं है जो आप किसी को सरप्राइज दे, ठीक है। दूसरा, क्या आप इसको रीसेल कर सकते हो? नहीं, आप इसको रीसेल नहीं कर सकते हो। आ, ये एक रेगुलेटेड प्रोडक्ट है। रेगुलेटेड प्रोडक्ट क्या होता है? जो गवर्नमेंट इसकी लाइसेंस देती है बेचने के लिए। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि उन्हें पता हो कि ये गन किसके पास है, कि किसने ये गन खरीद रखा है, उसका एड्रेस क्या है, उसका फोटो कैसा है, उसका चेहरा कैसा है, उसका कॉन्टैक्ट डिटेल्स क्या है। तो ये इसीलिए Air gun डीलर के द्वारा ही बेचा जाता है। तो जब अगर आपने कोई गन, समझ लीजिए फॉर एग्जांपल आपने ये गन खरीदी, इसका गन नंबर, इसका आईडी प्रूफ गवर्नमेंट के पास चला गया और इन केस कल आपने जिसको ये गन बेच दिया गलती से, अब वैसे तो करते नहीं है लोग, मतलब फॉर एग्जांपल अगर आपको नहीं पता और आपने ऐसा कर दिया, बेच दिया और गलती से you know उसने किसी को चोट लगा दिया या you know any kind of mishap, ऐसे तो जनरली होता नहीं है, तो उसके लायबल आप होंगे, क्योंकि जब वो गवर्नमेंट के बंदे जब चेक करेंगे तो मालूम पड़ेगा कि ये गन किसको बेचा गया था। You can get into trouble. So अपनी गन जो है किसी को नहीं बेचिए, ठीक है, that is your responsibility. मैं लेमैन भाषा में, I don't know if it is good on video, मैं बोलता हूं कि गन्स जो हैं वो आपकी बीवी होती हैं और बीवियां दूसरों को नहीं दी जाती हैं। It is yours, ठीक है, it is your responsibility. You get married to a gun, तो you have to take care, है ना, एज अ पार्टनर आप उसको उत, उस उतने ही इज्जत से, उतने ही प्यार से, उतने ही संभाल करके गन्स को रखोगे। You need to have that kind of passion for your gun. आप इसे किसी को नहीं बेच सकते हो। और अगर बाई चांस अगर आप बोलोगे नहीं नहीं अब मुझे यूज नहीं है, जरूरत नहीं है, बेचना ही है आपको, what is the rule, आप वापस Air gun डीलर को ही बेचोगे। बट then जब आप बेचोगे चांसेस आर वेरी हाई आपको उसका प्राइस कम मिलेगा। सो जब आप इसे खरीदो मेक श्योर कि आप इसको रीसेल ना करो, एंड अगर आप करोगे तो आपको प्राइस बहुत कम मिलेगा। तो ये आपको क्लैरिटी होनी चाहिए। देखिए मैं ऐसी ऐसी बातें बता रहा हूँ जो कोई नहीं चाहता है कि आप जाने, या फिर आप ऐसी कॉमन सेंस है बट आपको पता होना चाहिए। You know, मैं आपको बताना चाहता हूँ क्योंकि I want to आप लोगों को क्लैरिटी हो इन सब चीजों की। दूसरा, don't lend your airgun. ये जैसा कि मैंने पहले बताया कि treat it like your partner, your wife, आप इसे लैंड नहीं कर सकते हो। कोई आपसे दोस्त आपसे मांग रहा है, don't give it. I know it sounds very weird कि छोटी सी आप तो अपने दोस्त के लिए जान दे सकते हो, आप ये तो Air gun है। नहीं, ये एक ऐसी चीज है जो आप नहीं दोगे, क्योंकि अगर उससे खराब हो गई या फिर कुछ प्रॉब्लम आ गई, you will be liable for it. और रूल के हिसाब से if it is your gun it is your gun, तो इसका ध्यान देना है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट है, You know carrying a gun या फिर कमर में लगा करके जो है आपने देखा होगा कई लोग क्या करते हैं, गन कवर लगा करके कमर में लगा के घूमते हैं। आप सबको पता होना चाहिए कि इंडिया में गन को ब्रांडिश करना is not legal. What does brandishing means? मतलब आप कमर में ला करके इन गन्स को मॉल में ही नहीं जा सकते हो, है ना। आप बाइक पे घूम रहे हो, बुलेट पे, एम नाइन थ्री कमर में ला करके रोड पे नहीं घूम सकते हो, क्योंकि अगर आप घूमोगे पुलिस वाले आपको रोकेंगे, आपसे पूछेंगे कि भाई तो कहाँ, ये लीगली गन अलाउड है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसको लेकर के सोसेबाजी करो, फुकरेबाजी करो। पंजाबी में एक वर्ड है फुकरापंथी, फुकरापंथी आप नहीं कर सकते हो। It should be treated with respect. जब भी इसे आप कैरी करोगे, सर्टन प्रोटोकॉल है, सर्टन प्रोसीजर है जिसको आपको फॉलो करना है। जब भी आप गन कैरी कर आ, कहीं कर रहे हो, लॉन्ग डिस्टेंस के लिए कहीं लेके जा रहे हो, always carry it in a gun box. ऐसा गन बॉक्स जो है आप आ, एक खरीद सकते हो, इसके अंदर इसको रखोगे और साथ में मेक श्योर करना है कि इसका ओरिजिनल जीएसटी बिल, जब आप गन खरीदते हो आपको बिल मिलता है, ओरिजिनल जीएसटी बिल साथ में रखो। सबसे आसान तरीका होता है जो आ, मैं फॉलो करता हूं, वो यहाँ पे फोम के पीछे एक साइड में मैं डाल के रख लेता हूं, तो हमेशा मेरे पास गन जो है पड़ी रहती है, या फिर मैं बिल संभाल के रखता हूं। और हमेशा मेरे व्हाट्सएप पे, मेरे फोन की गैलरी में और ईमेल पे जो है इसका सॉफ्ट कॉपी पड़ा होता है। तो ऑलवेज कैरी है जीएसटी बिल, ताकि कल को आपको किसी ने पूछा तो आप उसे दिखा सकते हो कि ये एयरगन है और आपने इस, इस, इस तरीके से खरीदा है। Always carry it. दूसरा, एक सेंसिबल इंसान अगर आप हो, आप समझोगे कि ये इट्स नॉट अ टॉय, आप कोई भी इसको असली गन समझ सकता है। तो ऑलवेज बी वेरी रिस्पॉन्सिबल। एक समझदार इंसान, जनरली जब ये गन्स हैं वो काफ़ी महंगी आती हैं, तो भी प्रेज्यूम कि ये कोई छोटे बच्चे नहीं खरीदते हैं इसे, है ना। पच्चीस तीस साल से ऊपर की ही जो टारगेटेड ऑडियंस होती है, क्लाइंट होती है, तो आप इतने समझदार हो कि आप इसको रिस्पॉन्सिबली यूज करो, ठीक है। अगर आप इसको कैरी कर रहे हो तो गन बॉक्स में करोगे, बिल के हाथ कैरी करो, एंड आप इसको किसी वैलिड रीजन से कहीं लेके जाओगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका घर एक प्रेज्यूम करते हैं यू आर फ्रॉम लुधियाना, तो आप इसको शूटिंग रेंज ले आ सकते हो जहां पे प्रैक्टिस करने के लिए अपने अपने फार्म हाउस ले सकते हो। आप इसको कहीं और ले जा रहे हो, you should have a justified reason कि आप इसको लेके क्यों घूम रहे हो। आप ये नहीं बोल सकते कि आप इसको अपने पास शौक के लिए लेके घूम रहे हो, क्योंकि शौक के घूमने की चीज नहीं, this is for a sports purpose. एक मैंने अलग से वीडियो बनाई है कि ये सेल्फ डिफेंस में इस्तेमाल क्यों नहीं करना चाहिए, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो भी जाके देख लीजिए, उसमें मैंने डिटेल में बताया गया है, आ, क्योंकि ये सेल्फ डिफेंस के पर्पस के लिए ऑब्वियसली नहीं है, है ना। कोई भी आपको मार्केट कर दे बट ऐसा नहीं है, don't fall into that trap. दूसरा, सेफ कस्टडी। सेफ कस्टडी क्या मतलब होता है? जब असली गन आप खरीदते हो तो उसमें गवर्नमेंट आपसे तीन सर्टिफिकेट लेती है, उसमें से एक सर्टिफिकेट होता है जहां पे आप उनको लिख के देते हो कि आपके पास गन्स को रखने की जो है सेफ जगह है। जब आप ये गन्स लेते हो, ऑल्दो इसके लिए वो रिक्वायरमेंट नहीं है, बट मेक श्योर कि आप गन्स को संभाल के रखो। ये आपकी जिम्मेदारी है। आपके घर में अगर बच्चे हैं खास करके या फिर कोई है, इसको आप संभाल के रखो।
कोशिश करिए कि आप अपने घर के अलमीरा में रखें। अगर आपके पास सेफ है, सेफ जो होती हैं वो बहुत सस्ती आती हैं, पाँच छः हज़ार रुपये की भी आती हैं, आप उसको एक ना फिंगरप्रिंट वाले सेफ में रख सकते हो। अलमीरा है तो अलमीरा में रख सकते हो। और मेक श्योर करें कि कोई भी बच्चा या कोई भी उसको एक्सेस ना करे, क्योंकि उन्हें ये चलाना भी नहीं आता होगा। अगर आपने CO2 guns को लिया, आपको पता है कि इसे यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है स्टार्टिंग में। अगर आपने ढंग से इसको नहीं समझा होता है तो उसके अंदर क्या है कॉम्प्लिकेशन होते हैं। तो मेक श्योर करें कि बच्चे इस तक अप्रोच ना कर सके, आपकी गन है, आपके अलावा कोई इसे एक्सेस ना कर सके। आपकी जिम्मेदारी है कहीं भी खुले में आ, नहीं रखना है, है ना। कई लोग को देखता हूं मैं टेबल पर रख देते हैं कि बॉक्स पर, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। मेक श्योर कि आप इसे बॉक्सेस में संभाल के रखें। दूसरा ट्रांसपोर्ट, फॉर एग्जाम्पल अगर आपका घर दो सिटीज में है, एग्जाम्पल के लिए तौर पर लगते हैं, आ, अगर आपका घर जो है मुंबई में है, आपका घर लुधियाना में है और आप कुछ महीनों के लिए लुधियाना जा रहे हैं, एंड I am sure कि लुधियाना में आपके पास जगह है चलाने की, आपका बड़ा घर है और आप इस गन्स को लेके जाना चाहते हैं, तो you should know the right process how to carry it. So सबसे पहला प्रोसेस है that is expensive, वो आप फ्लाइट से ले आ सकते हो, बट उसके लिए आपको पहले फ्लाइट को टिकट्स कटाने के बाद आपको जो है एयरलाइन को कॉल करना पड़ेगा, उन्हें बताना पड़ेगा कि आप Air gun जो है कैरी करने वाले हो, साथ में बिल साथ में आपको कैरी करना पड़ेगा, जीएसटी बिल जो है। और वो जब लास्ट मैंने चेक किया था वो पाँच हज़ार रुपये चार्ज करते हैं, वो आपको एक बॉक्स देते हैं, आपकी गन डिपॉजिट हो जाती है उनके पास, और आपसे पाँच हज़ार प्लस जीएसटी मतलब छः हज़ार के आसपास आपको कॉस्ट पड़ेगा, उनसठ सौ रुपये के आसपास। एंड then फिर जब आप उतरोगे एयरपोर्ट पे तो आपको बाद में जो है चेकआउट के बाद वो बॉक्स मिल जाएगा, आपकी गन मिल जाएगा। तो छः हज़ार रुपये उसमें कॉस्ट जाएगा। सबसे आसान तरीका है आप इसे कुरियर कर दें। कुरियर में भी मेक श्योर करें कि आप इसे बाय एयर ना भेजें, है ना, इसको सिर्फ बाय ग्राउंड जो है ले आ सकते हो आप। तो जब भी आप कुरियर करोगे उन्हें बताइए कि आप इसके सरफेस कुरियर के द्वारा ही भेज, भेजना चाहते हैं। सेम गोज फॉर रिपेयर के लिए, अगर आप कहीं भेज रहे हो तो उसको सरफेस कुरियर से ही भेजें, बाय एयर इसे नहीं भेज सकते, ठीक है। और आप उसको प्रॉपरली मेंशन करें कि आप किस, आप जो है Air gun भेज रहे हो, साथ में उसका ओरिजिनल बिल लगाना मत भूलें। दूसरे पॉइंट पे आते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है। आ, कई लोगों को मैं देखता हूं ये करते हैं, मतलब ये बहुत ज्यादा नहीं है बट मैंने देखा है हजार में से एक लोग तो ये गलती कर ही देते हैं। Do not modify this gun. What does that mean? आप देखोगे इसके ऊपर जो है मार्किंग्स लिखी हुई हैं, आ, कई जगह पे Air gun लिखा होता है, ऑल्दो इसके फोर पॉइंट देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पे गन नंबर लिखा हुआ है। इससे मिटाना नहीं है। कई लोग क्या करते हैं, सैंड पेपर से इसको क्रश करना है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। गन्स के ऊपर मार्किंग है, उसे हटाना इज इलीगल, आप उसको छेड़ नहीं सकते हैं, या फिर आप गन को पेंट नहीं कर सकते। कई लोग देखता हूं कि मैं उन, उन्हें पेंट करने का ग्रिप को ब्राउन, ऐसा नहीं करना है। Do not modify this gun.
आपकी गन जिस कंडीशन में है उसी कंडीशन में जो इसकी फ़ोटोज़ हमारे पास होती हैं और आपकी आईडी प्रूफ पे चढ़ाते हैं, तो गन्स को प्लीज़ मॉडिफाई मत करिए। उसमें दो रीज़न, एक तो लीगल है, दूसरा है आपकी गन ख़राब हो जाएगी, इश्यूज आ जाएंगी। इसको बिना बात के पेंट वगैरह मत करिए, इससे आपकी गन जो है डैमेज हो सकती है। उसी से आते हैं हम लोग रिपेयर, ठीक है। देखिए आपकी गन में वैसे जो है ये इंपोर्टेड एयर गन्स हैं तो इसमें इश्यूज नहीं आती हैं, है ना। दस हज़ार में से एक में इशू आ सकती है, बट इन गन्स में जनरली इश्यूज नहीं आती हैं। हो यह सकता है कि अगर आप इसके अंदर सी ओ टू बहुत टाइम तक स्टोर करके रखें तो इसमें जो है लीकेज आ सकती है, बट वो भी बहुत रेयर चांस होता है। या आपकी बीबीज अटक जाती हैं। बीबीज भी कब अटकती हैं? जब आप या तो टेढ़े मेढ़े बीबीज डाल देते हो, या फिर यूज बीबी डालते हो, या यूज पैलेट डालते हो, या फिर पैलेट कट जाता है। उस केस में जो है आपकी बीबीज या पैलेट फंस जाती हैं। जब भी हो आपको एक गन क्लीनिंग किट खरीदना है, हमारे वेबसाइट पे भी मिलता है, आप जाके एक्सेसरीज कॉलम में खरीद सकते हो या हमारी टीम से बात कर सकते हो। और उससे अगर एक पैलेट फंसा है तो आप उसे पुश करके सामने से निकाल सकते हो, बहुत ईजी है। बट अगर आपने मल्टीपल बीबीज फंसा दिया तो आप इसे खुद से छेड़ने की कोशिश ना करें, इन गन्स को खोलने की कोशिश ना करें। मैं कुछ लोगों को जानता हूं जो ऑब्वियसली बात है, देखिए जो लोग ये गन्स को खरीदते हैं वो काफ़ी पैसे वाले हैं और जिनके पास पैसा होता है वो ज़्यादा स्मार्ट, मुझे ऐसा लगता है दे आर स्मार्टर, है ना, उनको समझदार हैं। तो कई लोग जो हैं गन्स को जो है खोलने की कोशिश करते हैं। देखिए जब आप खोल के ठीक कर लेते हो तो बढ़िया है, बट अगर आप नहीं <laughs> ठीक कर सकते हो तो गन खराब हो जाती है। कई बार एक क्लाइंट ने पूरा गन खोल लिया था एंड उसके पार्ट्स वार्ट्स भी टूट गए थे, तो फिर उनकी गन जो है वेस्ट होगी। तो प्लीज़ डोंट डू इट, है ना, ऐसा कभी इशू नहीं आएगा। अगर आपको होता है तो फटाक से हमारी टीम को बताइए and will try to resolve it, या फिर आप हमें वापस भेज सकते हैं, will fix it and send it to you. अगर आप इसे खोलेंगे तो फिर इशू आ जाता है, फिर रिपेयर करने के जो है आप उल्टा इसको और डैमेज कर देंगे, खराब कर देंगे एंड देन हम भी उसको फिक्स नहीं कर पाएंगे। हाँ, बट ये जो चांसेस हैं बहुत कम होते हैं। लीकेज वाली बात है, लीकेज या तो आप पाँच दस साल तक बहुत यूज़ कर रहे हैं तो उसमें खराबी आ सकती है, या फिर आप सी ओ टू स्टोर करके रखें। वैसे हम लोग सबको बताते हैं कि सी ओ टू स्टोर नहीं करना है और पेलगन ऑयल डालते रहना है, तो गन में डैमेज होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। तो इन बातों का ध्यान रखिए, आपको कभी भी इशू नहीं आएगा। मैंने ब्रांडिशिंग के बारे में बता दिया कि आप इसको सोसेबाजी मत करिए, शादी ब्याह में ये सब शो ऑफ करने वाली चीज़ें नहीं है, ये स्पोर्ट्स पर्पस के लिए है। इज्जत से तहजीब से रखिए, यूज़ करिए। आप जैसे इसे यूज़ करेंगे आपके बच्चे भी वैसे यूज़ करेंगे, आपके फैमिली में भी वैसे यूज़ करेंगे। आ, बड़ी ही इज्जत से इसे चलाने वाली चीज़ होती है। इट्स अ वेरी, मैं इसे बोलता हूँ रॉयल स्पोर्ट। तो ऐसा डेकोरम जो है आप मेंटेन करिए। उसके बाद जैसा कि मैंने पहले बताया था, जीएसटी बिल्स हमेशा कैरी करिए। बिल जो है जब भी कहीं जा रहे हैं बिल को हमेशा कैरी करना है। बाहर आप जा रहे हो एटलीस्ट सॉफ्ट कॉपी तो रखना ही रखना है, उसके बिना जो है कभी भी आ, कहीं नहीं घूमना है।
मैंने आपको बता दिया इसे ओपन भी नहीं करना है, आउट ऑफ क्यूरियोसिटी ओपन करने की कोशिश ना करें, खास करके अगर आपको लग रहा है कि अंदर का कुछ पार्ट में इशू आ गया है। देखिए फिर से बता रहा हूँ, ये आपको अगर नहीं पता हो सकती है, आपको ने कभी इशू फेस नहीं किया, क्योंकि ऐसा होता नहीं है। सौ में सौ में से नहीं भी हज़ार में से एक कभी इशू हो सकता है, बट ऐसा नहीं होता नहीं है। अब जो मैं बोलने वाला हूं ये मेरी टीम को जो है शायद पसंद ना आए, बट मैं आपको बता रहा हूं। देखिए जो गन में छोटे इश्यूज होते हैं, माइनर इश्यूज, फॉर एग्जाम्पल इसके अंदर अगर लीकेज कभी कभार आ गया, दैट कैन बी फिक्स्ड, वो दस दिन के अंदर ठीक हो सकती हैं, उसके पार्ट्स सील्स मंगाने के लिए कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। कुछ गन्स के जो मैगजीन्स है, जैसे बरेटा एम नाइनटी थ्री हो गया या हेलरेजर हो गया, इनके मैगजीन्स अगर आपने बुरी तरह से ख़राब कर दिया है या आपने उसको बड़े गंदे तरीके से क्या कर दिया है, उसके रिपेयर होने में टाइम लगता है। कोई भी सी ओ टू गन जिसके अंदर मेजर इश्यूज है, उसके पार्ट्स मंगाने में, रिपेयर करने में तीन महीने से छः महीने का टाइम लग जाता है। I will be very blunt, there are times जब छः छः महीने का टाइम लग गया है, बट ऑल्दो हम लोग कोशिश ये करते हैं कि एक महीने के अंदर सारा जो है ठीक करके आपको मिल जाए, बट इतना टाइम लग सकता है। तो दूसरा, कोई भी पार्ट को तोड़ना नहीं है। अगर कोई भी चीज टूट गया, फॉर एग्जाम्पल अगर स्मिथ एंड वेसन है, इसका अगर आपने ट्रिगर तोड़ दिया, वैसे तो होना ही इम्पॉसिबल है, या अगर आपने तोड़ दिया तो वो फिक्स होना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, चांसेस आर कि वो कभी नहीं ठीक होगा, तो आपको ये पता होना चाहिए। दूसरा, ये हमें भी पता है, आपको भी पता है, ये सब गन्स जो है बाहर की कंट्रीज में दे आर टॉयज, तो इनकी वैल्यू टॉय ही है। ऐसा नहीं है कि india में गवर्नमेंट ने इसके जो है Air gun की कैटेगरी में डाल दिया है, रेगुलेट कर दिया है, तो ये और ये महंगी हो गई है तो ये इतना महंगा होगा, ऐसा नहीं है। दूसरा, क्योंकि ये इंपोर्टेड है, इसको इंपोर्ट, हाँ एक लास्ट पॉइंट, बहुत से लोग हमसे पूछते हैं जो लोग यूएसए में रहते हैं, कनाडा में रहते हैं, हांगकांग में रहते हैं, आ, उन कंट्रीज में ये गन्स काफ़ी सस्ती हैं। सस्ती का मतलब आ, मैं बता रहा हूँ पाँच से छः हज़ार, कुछ गन्स जो हैं हो सकता है तीन चार हज़ार भी हो। वो पूछते हैं क्या हम इसे india ला सकते हैं, क्या ला, लाना अलाउड है, लीगल टर्म्स में क्या है। लीगली देखिए गवर्नमेंट ने थोड़ा कॉम्प्लिकेट कर दिया है। india में इसे बेचने के लिए Air gun डीलर लाइसेंस चाहिए, उसके बाद वो इंपोर्ट का अलग लाइसेंस बनता है, एंड वो प्रोसेस भी बहुत लंबा है, उसमें से साल दो साल से ज़्यादा का टाइम लगता है। इसीलिए हमारे पास india में बहुत सारी चॉइसेस नहीं होती हैं, या अगर आप बोलोगे ये गन हमको मंगा दिए तो वो नहीं मंगाई जा सकती हैं, उसका प्रोसेस बहुत लंबा है। तो लीगली आप बाहर से इंपोर्ट नहीं कर सकते हो, या फिर बाहर से आपका फ्रेंड कोई इसको लेके नहीं ला सकता है। अगर लाएगा, चांसेस आर हाई कि कस्टम्स में आप उसे रोक लिया जाए, गवर्नमेंट जो है अलाउड नहीं करेगी, और हो सकता है आपके ऊपर फाइन वगैरह भी लग जाए, ठीक है। But then it's your call, है ना, लीगली तो यही आ, कहना है। I hope आपको ये सारी बातें समझ में आ गई हों। I hope अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो feel free to let us know. हाँ, एक और गुड न्यूज़, एक और गुड न्यूज़, इंडिया के कंपनी uh, जो है CO2 guns बनाना उन्होंने स्टार्ट कर दिया है। उन्होंने पहली गन जो है ग्लॉक जेन थ्री का मॉडल बनाया है, वो अभी के गन से आधे से भी कम रेट में है। मतलब अब जो है आपको CO2 guns सत्ताईस अट्ठाईस हजार में इंक्लूडिंग जीएसटी मिलना स्टार्ट हो जाएगा, तीस हजार के आसपास। बट वो कब से मिलना होगा, एक आध महीने का समय जा सकता है। तो yes, it's a good news. उसका अपडेट जैसे हमारे पास आएगा आपको बता दिया जाएगा। तो ये हम सब के लिए गुड न्यूज़ है। और कोई सवाल हो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, इसके लिए जो है I am sure कि आपको आपको कुछ नया ही मालूम पड़ा होगा। कुछ नया चाहते हैं तो आप मुझे बताइए नीचे कमेंट करके। वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपको इनमें से कोई भी गन खरीदना हो हमारे वेबसाइट पे जाके खरीद सकते हैं, या फिर स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सुबह दस से शाम के छह बजे तक, मंडे टू सैटरडे, और हॉलीडेज के, के दिन हमारा हॉलीडे होता है, बट हमें आप मेल भी कर सकते हैं airsoft gun india at the rate of Gmail dot com. हम लोग मुंबई से इसे डिस्पैच करते हैं ऑल ओवर इंडिया। तो अगर बाई चांस किसी को खुद से लेना हो हमारी टीम से बात कर सकता है, हमारे मुंबई ऑफिस से आकर के पिक कर सकता है, या अगर आपका कोई फ्रेंड एंड फैमिली यहाँ रहता है तो you can get it picked. Credit card मैंने आपको बता दिया, हमारे पास क्रेडिट कार्ड के भी ऑप्शंस हैं, क्रेडिट कार्ड पे ईएमआई के ऑप्शंस भी हैं, तो जाइए उसका इस्तेमाल करिए। Thank you so much.